Jai Hind, मैं हूं अजय, furniture life point में आपका बहुत बहुत स्वागत है। ये वुड पैनल बनाए जा रहे हैं, छोटे छोटे वुड के पैनल बनाए जा रहे हैं। इसमें कहीं बेड में लगाना हो या कहीं डिस्प्ले लगानी हो या कहीं वॉल पे लगाना हो या मतलब कि कहीं भी यूज कर सकते हैं इस वुड पैनल का, क्योंकि इनका साइज़ छोटा है और डिज़ाइन बहुत खूबसूरत बनती है। पॉलिश होने के बाद भाई कलर भी बहुत अच्छा निकलता है, क्योंकि ये कंप्लीट जो है टीक वुड है, आप देख सकते हैं ये कंप्लीट टीक वुड है। और टीक वुड की क्वालिटी के बारे में मैं क्या ही बात करूँ, वो तो आप सभी लोग जानते होंगे। ज़्यादातर टीक वुड एक बेस्ट वुड होती है पॉलिश के पर्पज़ से, लाइफ के पर्पज़ से, डेंसिटी के पर्पज़ से, सभी चीज़ों को लेकर टीक वुड एक बेस्ट ऑप्शन रहता है कस्टमर के पास। तो इस तरीके से जो है मैं रख दे रहा हूँ, आप देख सकते हैं इस तरीके से डिज़ाइन बन जाएगी। आप इसको दो शेप में भी डिज़ाइन बनवा सकते हैं, लाइनिंग वाली सीधी और बेड़ी लाइनिंग वाली। और इस वुड पैनल में आपको बहुत से ऑप्शन मिल जाते हैं। मान लीजिए कि हमको किसी भी वुड का कलर चेंज करना हो तो उसको किसी और कलर में आप करवा लो या किसी और वुड में आप करवा लो पॉलिश, तो वो देखने में अलग लगेगा पर खूबसूरती बहुत अच्छी आएगी। वैसे तो टीक वुड तो अच्छी लगती ही लगती है, बट आप कस्टमाइज़ अपने थिंकिंग के हिसाब से करवाएंगे तो और बेटर लगेगी। तो भाई कुछ इस तरीके से वुडन पैनल का स्टेप होता है, जो छोटी वुड बनाई गई हैं जो बेड में ये लगाई जाएंगी वैसे तो, ठीक है, इस टाइप से। तो इसका जो जैसे प्रोसेस होता है उसको छोटे-छोटे पीसेस काट के फिर डिज़ाइन बना के फिर इस तरीके से बेड में अपने प्रेस की जा रही है। आप देख सकते हैं ये बेड में प्रेस हो रही है। तो इस तरीके से कुछ बेड का लुक आएगा और देखने में भाई बहुत खूबसूरत लगेगा, क्योंकि भाई वुड की बात कुछ अलग होती है। तो मैं फर्नीचर जुड़ी सारी नॉलेज देता रहता हूँ, फर्नीचर का वर्क भी करवाता हूँ। अगर आप चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और ये है पैताना, पैताने में भी इसी तरीके से डिज़ाइन बनाई गई है। तो वीडियो कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलता हूँ नेक्स्ट video में, तब तक के लिए Jai Hind.